हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, बात करेंगे आज की इस वीडियो में यहाँ पे हम कि अदर स्टेट में जो भी लोग फंसे हुए हैं, जो लॉकडाउन की वजह से घर नहीं जा पाए हैं, उन लोगों के लिए ये मैंने वीडियो बनाया है कि वो कैसे अपने घर पे पहुँचे। उनके लिए गवर्नमेंट ने अभी एक पोर्टल चालू किया है, तो ये वीडियो अंत तक देखिएगा, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा वीडियो। तो इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों। और यहाँ पे जो भी लोग नए हैं उन लोगों को बताना चाहता हूँ कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको अच्छा लगे तो। दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो बात की जाए यहाँ पे corona virus की, तो corona virus की वजह से यहाँ पे एकदम से लॉकडाउन हुआ था इंडिया में और लॉकडाउन बढ़ता ही चला गया, लगातार दो बार से लॉकडाउन बढ़ता गया है और अभी भी उम्मीद है कि आगे बढ़ेगा लॉकडाउन। इसलिए आप अगर बाहर अटके हुए हैं तो गवर्नमेंट ने, राजस्थान सरकार ने यहाँ पे ई पोर्टल चालू किया है यहाँ पे, जो कि डी ओ I T की तरफ से यहाँ पे एक्टिवेट किया गया है। और आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों, यहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। यहाँ पे अपना ये लिंक मैंने दे रखा है यहाँ पे, और उस पर लिंक पे जाके आप आ, मतलब कोविड नाइन्टीन माइग्रेंट रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए वहाँ पे। और रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपको भरने के लिए बता दूँ कि क्या क्या आपको वहाँ पे ऑप्शन चूज़ करने पड़ेंगे और क्या क्या नहीं करना पड़ेगा। सर्वप्रथम आपको माइग्रेंट मूवमेंट में अगर कोई राजस्थान में आना चाहता है तो इनवर्ड में आपको टू राजस्थान ऑप्शन का, और या अगर वो राजस्थान से बाहर जाना चाहता है तो आउटवर्ड में टू अदर स्टेट का ऑप्शन भरना पड़ेगा आपको। वहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको भरनी पड़ेगी। खुद का ट्रांसपोर्ट अवेलेबल अगर आपके पास तो आप यस उसमें क्लिक कर सकते हैं, और अगर नहीं हो तो आप वो खाली छोड़ दीजिए वहाँ पे। और बेसिक इन्फॉर्मेशन मूवमेंट डेट में वो दिनांक डाली जाएगी जो कि परिवहन करना चाहता है, और इसमें सरकार द्वारा बदलाव भी किया जा सकता है कि अगर आप जिस डेट को अगर आप जाना चाहते हैं वो डेट आप वहाँ पे डाल सकते हो। अगर वहाँ उस दिन वो चीज़ अवेलेबल नहीं होगी तो गवर्नमेंट उसमें चेंज करके आपको बता देगा कि आपको इस दिन यहाँ से ले जाया जाएगा। और उसके बाद में आपको सोर्स एड्रेस का मतलब यहाँ पे होता है कि नागरिक वर्तमान में कहाँ पर रह रहा है। जैसे कि अगर कोई महाराष्ट्र में अभी फंसा हुआ है, उसको राजस्थान आना है, तो वो सोर्स एड्रेस उसका हो जाएगा कि वो महाराष्ट्र में फंसा हुआ है। तो दोस्तों अगर आप राजस्थान में हो यहाँ पे तो आपका सोर्स एड्रेस राजस्थान आ जाएगा, क्योंकि वर्तमान में आप राजस्थान में रह रहे हो। और डेस्टिनेशन एड्रेस का मतलब है अगर आपको राजस्थान से महाराष्ट्र में जाना है तो डेस्टिनेशन आपका महाराष्ट्र हो जाएगा वहाँ पे। और अगर आपका माइग्रेंट मूवमेंट में इनवर्ड टू राजस्थान ऑप्शन का चयन करते हैं तो डेस्टिनेशन एड्रेस में राजस्थान का एड्रेस आएगा। अगर आप माइग्रेंट मूवमेंट में आउटवर्ड टू अदर स्टेट का ऑप्शन चयन करते हैं तो सोर्स एड्रेस में राजस्थान का एड्रेस वहाँ पे आएगा। तो दोस्तों आपको बताना चाहता हूँ कि कोई भी बंदा, कोई भी मज़दूर हो, या आपके पास भी अगर कोई ऐसा मज़दूर या फिर और कोई भी लोग जो कम पढ़े लिखे हैं, फंसे हुए लॉकडाउन की वजह से, अगर वो बाहर से अपने राजस्थान में या कहीं पे भी अदर स्टेट में जाना चाहते हैं तो मैं आपको बोलूँगा कि आप उनकी हेल्प ज़रूर कीजिएगा यहाँ पे। मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहता हूँ कि ये सुविधा केवल राजस्थान के लिए ही है। अगर राजस्थान से कोई व्यक्ति अदर स्टेट में जाना चाहता है या अदर स्टेट से कोई व्यक्ति राजस्थान में आना चाहता है, ये उन्हीं लोगों के लिए ये सुविधा है, अदर स्टेट के लिए नहीं है। ये ओनली राजस्थान से आने या जाने वालों के लिए ही ये सुविधा उपलब्ध है। तो दोस्तों अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों धन्यवाद, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।